इमरान खान पियोके में रैली करने गए तो उलूल जुलूल के सपने दिखाने लगे कहने लगे कि वो कश्मीर के ब्रांड मिजडर बनेंगे और वो कश्मीर के आवाज पूरी दुनिया में उठाएंगे लेकिन इस दौरान इमरान खान ने फिर धर्म का काड खेला इमरान खान ने फिर पूरी दुनिया के मुस्लिम देशों से मदद की गुहार लगाई लेकिन इसके साथ ही उन्होंने स्विकार भी कर लिया कि उनका साथ देने वाला कोई नहीं अब ऐसे में हम आपको उस पियोके निवासी की आवाज सुनाते हैं जो पाकिस्तानी पियम इमरान खान के प्रोपोगेंडे की पूल खोल रहा है उन्होंने बताया है कि कैसे पियोके में इमरान की रैली फ्लाप हो गई कैसे ट्रक में भर कर लोग इमरान खान की रैली मेल लाए गए अप्टाबाद से पश्टूनों को और रावल पिंडी से पंजाबियों को ट्रकों में भर भर के जो है मुझाफराबाद की तरफ लेके आ रहे हैं अजाद किश्मीर के लोगों ने जिसको हम P.O. के कहते हैं उन्होंने मुकमल तोर पर अमरान खान के जलसे का बाइकार्ट किया है और इस पर मैं समझता हूं पूरी दुनिया को उस बिचारी गिरी हुई कौम को मुबारक बात देनी चाहिए जो नजरियाती तोर पर भी कन्फियूज उनको किया है सतर सालों से और सियासी तोर पर भी उनको पबंद किया हुए तो आज वो कौम जाग उठी है मैं बार बार मीडिया पे ये बात कह रहा हूं कि पाकिस्तानी मुक्बूजा कश्मीर में बहतर सालों में पहली दफ़ा जो है वो एक उभार उठा है अवामी उभार जो बगावत की तरफ जा रहा है और ये उसका खुला सबूत है अब अमरान खान को मुझाफराबाद में जल्सा करने की क्या जरूरत पड़ी पहली बात तो सेंक्डों की तदाद में लोग सतर सतर की उनको सजाएं दे के अंदर किया हुए मुक्तलिफ केसिस में कि एक से बरी हों के दो दूसरे में चलेगा केस उनका और वो अंदर ही रहेंगे और फिर खैबर पक्षटून खुआ में अब तो क्लियर मनजूर पश्टीन ने ये कर दिया वाज़ कर दिया है कि जब तालबान के ऊपर अपरेशन करना होता था तो पहले ही बता दिया जाता था और तालबान को वहां से नकाल दिया जाता था और बिचारे गरीब मासूम पश्टूनों को मार दिया जाता था और उसका क्राइटेरिया उन्होंने ये रख़ता कि जितने नौजवान मरते हैं वो हर नौजवान को ऐसा मिलिटेंट जो है वो काउंट करते थे यानि और वो यही वज़ा है कि वहां इतना बड़ा उभार उठा है और इतना नारा बाजी हुई है वहां कि यह जो देहशत गर्दी है इसके पीछे बर्दी है फिर सिंद्र है पर बलोचستان के अंदर हजारों की तरदाद में लोग डिसपीर हुएं रेप को यह कहते हैं कि च्छमीर में यह यह इन अल्गाया है कि जी रेप को एदावएपन इस्तमाल करते हैं तो बलोचستان में तम लोग क्या कर रहे हूर हो वहां तुम डlosGU को एदावएबन को एस तो तो इसलिए वो तो legitimate है उसकी तो कोई legitimate ही है नी वो तो honorable एक gesture ही नहीं है अमरान खान का कि वो मुझाफराबाद में आकर जलसा करें लेकिन मुझाफराबाद में जलसा करने का मकसद इस से फरक है वो ये है कि इस वक्त पाकिस्तानी establishment को ये समझ नहीं हा रही कि इसको कंट्रोल कैसे करें क्योंकि जेके लफ के अंदर भी बहुत सख्ट जो है वो इस वक्त तनाव पैदा हो गया है क्योंकि जेके लफ के कारकुन जो है उनके सामने उनकी leadership बेनकाब हो गई है उनको पता लग है कि हमने कुछ करना है हमें अजादी चाहिए पाकिस्तान से और जेके लफ इस डालेमा का शकार है और आज ही जेके लफ की कियादा जाकर बैठगी है फारू कैदर के साथ सौलतकार जो है उनके साथ और मुझे उनके साथ और मुझे अपरबाद की हकूमत किस ने बनाई तो इसलिए ये इमरान खान को लेके आ रहे हैं ताकि सिचोशन को थोड़ा काम डाउन करें किसी तरह कंट्रोल करें लेकिन मुझे तवक्व नहीं है कि ये काम डाउन होगी जाहिर है पाकिस्तान के खिलाब अब पियोके में विद्रो हो चुका है पहले भी बगावत की तस्वीरे सामने आ चुकी है ऐसे मैं अब इमरान के हाथ से आज नहीं तो खल पियोके निकल ही जाएगा ब्यूरा रिपोर्ट भारत तक